Hello friends, welcome to Gargi classes. Date आज की 12 फरवरी 2021 और इंडियन एक्सप्रेस के इंपॉर्टेंट न्यूज़ देख लेते हैं जो अभी हम डिस्कस करने वाले हैं। फर्स्ट न्यूज़ है जो कि चाइना और इंडिया के बीच में फाइनली एक कॉन्वर्सेशन, एक कुछ कल्मिनेशन होता हुआ दिखाई दे रहा है, कुछ रिजल्ट निकलता हुआ दिखाई दे रहा है कि एक फ्रंट जहां पे स्टैंड ऑफ चल रहा है पेंगोंग शो, ठीक है, ये लेक है लद्दाख रीजन में, वहाँ पर डिसएंगेजमेंट है उसकी शुरुआत हो गई है। और हमारे जो डिफेंस मिनिस्टर हैं उन्होंने अपनी तरफ से कहा है कि कुछ अदर फ्रिक्शन पॉइंट्स है जहां पर स्टैंड ऑफ अभी कंटिन्यू है, या फिर कह सकते हैं जहां पर ट्रूप्स अभी भी डिप्लॉयड हैं, उन पर अभी बातचीत चल रही है, बातचीत होनी बाकी है। तो एक तो देखेंगे इस आर्टिकल को। दूसरा इस तरफ हम देखेंगे कि सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स को रिस्पेक्ट करने की ज़रूरत है land of the law, that means Indian constitution को, ठीक है। ये बात कही है जो हमारे ministry minister of electronics and information technology Ravishankar Prasad ji हैं, उन्होंने राज्यसभा में इस बात को लेकर के एड्रेस किया, ठीक है। तो थोड़ा बहुत हम इस मैटर को भी जानने की कोशिश करेंगे। फिर आगे चलें तो हमारे पास में फ्रंट पेज पे कुछ भी इतना इंपॉर्टेंट नहीं है जिसे हमें डिटेल में देखने की ज़रूरत हो कि बेटर कम्युनिकेशन, ट्विटर किस तरीके से अपनी रीस्ट्रक्चरिंग कर रहा है, इंडियन टीम अपनी जो इंडिया टीम है उसमें सीनियर ऑफिसर्स को डिप्लॉय कर रहा है, क्योंकि इंडिया ने जो कंसर्न्स राइज किए हैं वो सारी बातें बिल्कुल भी काम का आर्टिकल नहीं है। इसी तरीके से एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट ने अपनी तरफ से न्यूज़ क्लिक पे रेड किया है, ये एक ऑनलाइन न्यूज़ न्यूज़ एजेंसी है, उस पर तो वहाँ पर बहुत सारे रेमिटेंसेस का वो मिला है। तो इसमें रेमिटेंस और ये चीज़ें बता रखी है, वो तो काम की है नहीं देखो, बट यहाँ से एक चीज़ बड़ी क्लियर हो रही है कि न्यूज़ क्लिक जैसी एजेंसीज पे रेड मारी गई तो रेमिटेंस आई हुई मिली है। तो कहीं ना कहीं इसमें एक थोड़ा सा डर ये है कि बाहर से पैसा आया है न्यूज़ को फैलाने के लिए, समझ गए। तो वो देखेंगे एडिटोरियल में कोई ओपिनियन आएगा तो देखेंगे, यहाँ से हम कुछ ओपिनियन अभी तैयार करेंगे नहीं है, बाकी एक्सपर्ट्स जो बताएंगे उसको हम पिक कर लें, ज़्यादा ठीक रहेगा। तो ये भी डिस्कस नहीं करेंगे। हाँ, थोड़ा सा आप देखो तो ईडी के बारे में गूगल कर लो, इसके बारे में ज़रूर देखना है, ठीक है। रेस्क्यू ऑपरेशन की बात करें, जो ऋषि गंगा है, ऋषि गंगा है जिसमें अभी फ्लड्स आई हैं उत्तराखंड में, वहाँ पर अभी भी रेस्क्यू ऑपरेशन कंटिन्यू है और फ्रेश कार भी देखने को मिला है, मतलब थोड़ा पानी और ज़्यादा भी फ्लो होता हुआ दिखाई दे रहा है। तो ये भी ऑलरेडी हम बहुत डिस्कस कर चुके हैं पूरा डिटेल में, बिल्कुल नहीं देखेंगे इसको। इधर आप देखोगे बिहार के अंदर कि किस तरीके से कोविड टेस्ट हुए और उनके डेटा को सही तरीके से मैनेज ना करने की वजह से परेशानियां हो रही हैं, तो ये भी डिस्कस नहीं करेंगे। इसके अलावा जस्टिन ट्रूडो ने जो पंजाबी लोग हैं, जो सिख कम्युनिटी के लोग रहते हैं वहाँ पे कनाडा में, उनको पैसिफाई करने के लिए पहले भी स्टेटमेंट दिए थे फार्मर्स के एजिटेशन के ऊपर, अब रही सही में ये बोल रहे हैं कि नरेंद्र मोदी जी से बातचीत मेरी चल रही है, वो सारी चीज़ें, तो ये बिल्कुल भी काम का है नहीं हमारे लिए आर्टिकल। नीचे देखिए फूलन देवी और ये, ये भी आर्टिकल हमारे लिए बिल्कुल काम का नहीं है, ठीक है। आगे देखते हैं।
अब हम आ गए हैं इकोनॉमी पेज पे। इकोनॉमी पेज पे जो हमारे प्राइम मिनिस्टर ने जो एड्रेस दिया है अपना लोकसभा में, सॉरी पार्लियामेंट में कि प्राइवेट सेक्टर को बूस्ट करेंगे, तो इससे गवर्नमेंट की तरफ से ये जो पुश मिल रहा है इसका फ़ायदा मिल रहा है प्राइवेट सेक्टर को, और प्राइवेट सेक्टर को कहीं ना कहीं इन्वेस्टमेंट का अट्रैक्शन भी कहीं ना कहीं एक पॉइंट बन चुका है, तो फ़ायदे वाली चीज़ है। तो इसके बारे में हमने सुबह डिस्कशन कर लिया एडिटोरियल में, इसमें और कुछ भी नया नहीं है, माइन्यूट चीज़ चीज़ें हैं, बिल्कुल काम की नहीं है। इधर जो एयर ट्रैवल है उसको थोड़ा राइज करने की बात चल रही है, फेयर लिमिट जिसको बोला उसको थर्टी परसेंट, तो बोला वो थोड़ा सा महंगा पड़ जाएगा, ये भी देखो माइन्यूट चीज़ है, ये भी काम की नहीं है। काम का आर्टिकल है ये वाला कि ग्लोबल फाइनेंशियल कंपनीज, ट्विटर, ऐसी कंपनियों ने अपनी तरफ से बिटकॉइन के लिए स्पेस बनानी शुरू कर दी है कि क्यों ना हम भी बिटकॉइन में इन्वेस्ट करें इस क्रिप्टो करेंसी में, और खुद के जो रिजर्व्स हैं कंपनी के उनको बिटकॉइन के तौर पे इकट्ठा कर लें, ठीक है। बट इंडिया में अभी भी इसके ऊपर कहीं ना कहीं कंफ्यूजन चल रहा है, कभी फोर्थ कभी बैक, इस पर कहीं ना कहीं डिसीजन नहीं ले पा रही है गवर्नमेंट। ओके, अभी करंट स्टेटस क्या है वो भी हमें इस आर्टिकल में जानने को मिलेगा। तो सिर्फ ये एक आर्टिकल है जो हम इकोनॉमी पेज से डिस्कस करने वाले हैं, तो ज़्यादा आर्टिकल्स तो ये नहीं कि केवल तीन आर्टिकल्स आप देखते हैं एक को डिटेल में। फर्स्ट तो है चाइनीज़ और इंडियन ट्रूप्स का जो डिसएंगेजमेंट हो रहा है पेंगोंग शो में। देखो ये नॉर्दर्न है बैंक, ये सदर्न बैंक है। इंडिया की तरफ से जो परसीव्ड एलएसी है वो आप देख सकते हो, ये लाइन जो आ रही है, ठीक है। अब इसमें आप देखोगे ये फिंगर्स है, फिंगर्स का मतलब ये माउंटेन्स है छोटे छोटे जो कि इस लेक की तरफ आए हुए हैं, ठीक है। तो फिंगर वन टू थ्री ऐसे एट तक है। तो आप देखोगे फिंगर एट को इंडिया एलएसी कंसिडर करता है, और स्टैंड ऑफ का जो पॉइंट था वो देखो यहाँ पर था फिंगर थ्री एंड फोर के बीच में। तो आप देखो यहाँ से यहाँ तक चाइनीज ट्रूप आगे तक आ गए थे, तो यहाँ पे स्टैंड ऑफ चल रहा था, जो कि ये लोकेशन आप इधर मैप में देख, इधर इमेज में देख पा रहे हो, ठीक है। अब जो एक तरीके से रिटेलिएशन, रिटेलिएशन नहीं सॉरी, जो डी डिसएंगेजमेंट हो रहा है उसमें क्या होगा, इंडियन ट्रूप्स हैं वो यहाँ पर फिंगर थर्ड तक रहेंगे, फिंगर फोर्थ तक रहेंगे, और जो ये आप कहोगे चाइनीज ट्रूप्स हैं वो फिंगर एट के ईस्ट में चले जाएंगे। तो ये वाला जो रीजन है ना, इस रीजन को आप कहोगे नो पेट्रोलिंग रीजन। इसके ऊपर ना तो इंडियन ट्रूप्स आएंगे ना चाइनीज ट्रूप्स आएंगे, ये बिल्कुल वैकेंट रहेगी। फिफ्थ, सिक्स, सेवन्थ और एट्थ के जो फिंगर्स हैं उनके बीच का स्पेस। तो ये चीज़ अभी फाइनलाइज कर दी गई है दोनों, मतलब दोनों तरफ से जो स्टेक होल्डर्स जो बातचीत कर रहे थे, आर्ग्यू जो बातचीत हुई उनके बीच में, उसके बेसिस पे, ठीक है। अब यही चीज़ यहाँ पे बताई जा रही है कि चाइनीज़ ट्रूप्स हैं वो फिंगर फोर से फिंगर एट की तरफ चले जाएंगे, उसके ईस्ट में नॉर्दर्न बैंक में आठ किलोमीटर वेस्ट लगभग आ गए थे वो फिंगर एट से फिंगर फोर तक, और इंडियन ट्रूप्स जो हैं वो धन सिंह थापा पोस्ट पर जो कि फिंगर थ्री के पास में वहाँ तक लगे रहेंगे, और उन दोनों एरियाज़ को सेपरेट करेगी क्या, एक स्ट्रेच जो कि नो पेट्रोलिंग जोन कंसिडर की गई है। तो इस चीज़ के बारे में अनाउंसमेंट किया गया हमारे जो डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह जी ने पार्लियामेंट में।
अब जो स्पीच दी गई, जो स्टेटमेंट दिए गए हमारे डिफेंस मिनिस्टर के द्वारा, तो उन्होंने तीन चीज़ें बोली है। बोले कि तीन की प्रिंसिपल्स पे एग्रीमेंट हुआ है और उन अप्रोच को हम आगे कंटिन्यू करेंगे। चाइनीज़ पार्ट, काउंटर पार्ट भी ध्यान रखेंगे तो इंडियंस भी। नंबर वन, दोनों साइडें स्ट्रिक्टली रिस्पेक्ट करेंगी जो एलएसी ऑब्जर्व की हुई है। ऐसा नहीं कि मन में आया तब मुंह उठाया और कुछ भी करना शुरू कर दिया, नहीं। Both side should restrict strict strictly respect and observe the LAC. Number two, दोनों साइड्स में से कोई भी अपनी तरफ से ये जो स्टेटस क्यो है, जो परिस्थिति अभी सेटल कर दी जाएगी, उसको यूनिलैटरली चेंज करने की कोशिश नहीं करेंगे। Neither side should attempt to alter the alter the status quo unilaterally. तीसरा, सभी एग्रीमेंट्स, जो भी अंडरस्टैंडिंग है दोनों पार्टीज के बीच में, अगर फाइनलाइज हो रही है तो उनको फुल्ली अबाइड बाई करना पड़ेगा, मतलब उनकी मान उनको मानना पड़ेगा विदाउट एनी ऑब्जेक्शन। ये तीन की प्रिंसिपल्स हैं, इनके ऊपर बातचीत हो रही है। आप लिख लो, काम आएंगे, मेंस में काम आ जाएंगे जब इंडिया चाइना रिलेशन की अगर बात आए तो। और जो एग्रीमेंट हुए हैं उनको एंटायरिटी में आपको मानना पड़ेगा, ऐसा नहीं कुछ पार्ट तो मान लिए कुछ पार्ट नहीं माने, नहीं, जितना एग्रीमेंट में एक एक वर्ड बाय वर्ड आपको उनको अबाइड बाई करना ही पड़ेगा, ठीक है, ये चीज़ है। और टारगेट क्या है गवर्नमेंट का कि 2020 अप्रैल से पहले जो लोकेशन थी चाइनीज़ ट्रूप्स की, इंडियन ट्रूप्स की, उसको रिस्टोर करने के लिए हम लगातार काम कर रहे हैं। ये यहाँ पे मेन बात थी। इसी आर्टिकल में आप कंटिन्यू कर सकते हो, ये दूसरा वाला पोर्शन, इसमें चीज़ें वही रिपीट हो रही है, पेंगोंग शो में डिसएंगेजमेंट का वो बात, सारी ब्रेक थ्रू, वो सारी चीज़ें हो गई। बट यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, इंडियन ट्रूप्स ने अगस्त 2020 में अपनी तरफ से फॉरवर्ड स्टेपिंग की थी और उसका रिजल्ट क्या है कि आज इंडिया रेचिनला और रेजांगला यहाँ पर आप कह सकते हो कमांडिंग पोजीशन में है। तो हमें ध्यान रखना है रेचिनला और रेजांगला, ये दोनों के दोनों ईस्टर्न लद्दाख, लद्दाख वाले रीजन में, ये ध्यान रखना है, ठीक है। ये ज्योग्राफिकल पॉइंट ऑफ व्यू से। बाकी चीज़ें वही रिपीट हो रही हैं जो हमने ऑलरेडी सुबह दो आर्टिकल्स अच्छे से डिटेल में डिस्कस किया था एडिटोरियल पेज से, ठीक है। नेक्स्ट आर्टिकल देखते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल है social media platforms must respect land of sorry law of the land. यह बात कही है हमारे जो minister of electronics and information technology है रविशंकर प्रसाद जी, उन्होंने। तो यहाँ पर एक तो सवाल उठाया जा रहा है ट्विटर के डबल स्टैंडर्ड पे। बोले यूएस कैपिटल हिल पे जब ये अटैक हुआ था, जो लोगों ने एकदम से मतलब वहाँ पे एक धरना देना शुरू कर दिया था, उस टाइम पर तो ट्विटर जैसे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स ने यूएस की जो आ, पुलिस है उसको सपोर्ट किया था, जबकि रेड फोर्ट पर सिमिलर एक तरीके का एक्शन देखने को मिला था। आज ट्विटर सपोर्ट क्यों नहीं कर रहा? तो ये डबल स्टैंडर्ड है ना, ये बहुत गलत है। देखो, फ्रीडम ऑफ स्पीच हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में है, बट वहाँ पर रीजनेबल रेस्ट्रिक्शंस भी है। अगर public health, morality, national unity, integrity, territorial sovereignty, इनको अगर कोई सवाल उठाता है तो वो इस freedom of speech and expression के ऊपर गवर्नमेंट लगाम लगा सकती है। हमें ये पता है ही कि 1200 से ज़्यादा ट्विटर हैंडल्स को बंद करने की बात की थी, क्योंकि ये मिस इन्फॉर्मेशन स्प्रेड कर रहे हैं, प्रोवोकेट कर रहे हैं, लोगों को इंस्टिगेट कर रहे हैं। और इसका रिजल्ट क्या हुआ, जनवरी 26 को जो एक ट्रैक्टर मार्च शांति से निकलना था वो वायलेंट हो गया था। तो ये चीज़ है कहीं ना कहीं। साथ में आप देखोगे ट्विटर की तरफ से थोड़ा बात कही जा रही है कि ट्विटर ने भी देखो 500 से ज़्यादा अकाउंट्स को, अ, सस्पेंड किया है। और साथ में ये भी है कि जो, और साथ में ये भी बात सवाल उठाए जा रहे हैं कि जो अकाउंट थे वो ना तो किसी मीडिया हाउस के थे, मीडिया एंटिटी के थे, ना कोई जर्नलिस्ट के थे, ना कोई एक्टिविस्ट के थे, ना पॉलिटिशियन के थे। पर बात क्या है कि देखो अगर आप इस तरीके से सबको कब करने लग गए, सबकी बातचीत को, अगर वही बात है, देखो डिसेंट, डेलिब्रेशन, डिस्कशन, डिबेट, ठीक है, नाराज़गी, ये सारी चीज़ें डेमोक्रेसी का पिलर है। क्रिटिसिज्म गवर्नमेंट को एक्सेप्ट करना चाहिए और ये बात हमारे जो सेंट्रल मिनिस्टर हैं उन्होंने कही भी है। तो right to free expression under Indian law जो है उसको भी प्रोटेक्ट करना एक ज़रूरी बात है। बट आगे देखें तो हमारे जो मिनिस्टर हैं उन्होंने ये कहा है कि IT ministry ने अपनी तरफ से स्ट्रॉन्ग डिस्प्लेजर रजिस्टर करवाई है ट्विटर का जो रिस्पॉन्स आया था उसको लेकर के, कि एक इमरजेंसी सिचुएशन है, इसको उनको सपोर्ट करने की ज़रूरत है। साथ में एक कू करके एक होम मेड वर्जन भी शुरू कर दिया गया है, जिसके बारे में बता रहे हैं कि एक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है जिस पर सोशल नेटवर्किंग प्लेटफॉर्म है जिस पर बहुत सारी मिनिस्ट्री, डिपार्टमेंट्स, यूनियन गवर्नमेंट की वो लगातार काम भी कर रही है। बट इकोनॉमी पेज पे ये आया कि ये जो कू है ना, इसको बोला हैक भी किया जा सकता है। ये सारी स्पेकुलेशंस हैं, वो बात देखो जब रियलिटी सामने आएगी तो पता पड़ेगा। अभी फ़िलहाल तो एक क्या होता है कि ये मतलब एक बंदे ने मेल किया है, बोला कू है जो हैकेबल है, हैक हो रहा है आराम से। बट पॉइंट यहाँ पे क्या आ जाता है यही कि आज जो कुछ भी है freedom of speech and expression अगर है इंडिविजुअल को दी हुई है तो वहाँ पर उसको देश की सिक्योरिटी के बारे में पहले सोचने की ज़रूरत है। देश की सॉवरेनिटी को हम कॉम्प्रोमाइज़ नहीं कर सकते। आगे चलते हैं, अब हम आ गए सीधे इकोनॉमी पेज पे। देखो ग्लोबल फाइनेंशियल कंपनीज, ट्विटर, ये सब बिटकॉइन में इन्वेस्ट करने की बात कर रहे हैं, जबकि इंडिया अभी भी इस पर सोचना अभी जारी कर रखा है इंडिया ने। क्रिप्टो करेंसीज अभी रिसेंटली क्या है, जैसे ही टेस्ला ने जो एलोन मस्क है उन्होंने जैसे इन्वेस्टमेंट किया ना एक डेढ़ बिलियन डॉलर का, तो बिटकॉइन की प्राइसेस आप देखो अड़तालीस हज़ार डॉलर से भी ज़्यादा मार्केट कर रही है। इसके अलावा बिटकॉइन का ये जो इन्वेस्टमेंट देखा तो मास्टर कार्ड, जिसका आप देखते हो ना, आप एटीएम यूज़ करते होंगे, मास्टर कार्ड ये ग्रुप है ना, पेमेंट प्लेयर है, यूएसए बेस्ड लेंडर है बैंक ऑफ न्यूयॉर्क मेलन, ये भी है। ये कहीं ना कहीं अपनी खुद के एसेट्स को डाइवर्सिफाई करने के लिए ये जो ऑल्टरनेटिव डिजिटल एसेट्स है ना, जिसमें बिटकॉइन हो गई, क्रिप्टो करेंसी है, बोला उसमें भी आप वो इन्वेस्ट करने वाले हैं। इंडिया की बात करें तो इंडिया ने देखो क्रिप्टो करेंसीज को एक्सेप्ट करने से अभी मना कर रखा। अभी ये पाइप ड्रीम है, दैट मीन्स अभी बहुत लंबा सपना है, बहुत दूर का सपना है। गवर्नमेंट ने अपनी तरफ से एक लेजिस्लेशन भी इंट्रोड्यूस किया है जिसका फुल फॉर्म क्या है, crypto currency and regulation of official official digital currency bill 2021। इसमें मेन एम क्या है कि जो प्राइवेट क्रिप्टो करेंसीज है, दैट मीन्स गवर्नमेंट या कोई सेंट्रल बैंक अगर किसी क्रिप्टो करेंसी को नहीं मतलब जनरेट कर रही है तो बोला उसको हम इंडिया में अलाउ नहीं करेंगे, उसको बैन करने की बात की जा रही है। तो कहने का मतलब कि केवल ऑफिशियल डिजिटल करेंसी होगी ना, उसको तो फिर भी चलो अलाउ कर दिया जाएगा, बाकी प्राइवेट में जैसे कि बिटकॉइन है ना, उसका कोई सेंट्रल बैंक नहीं है, तो बोला इस चीज इस करेंसी को हम अलाउ नहीं करेंगे। आप देखोगे रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने 2018 में क्रिप्टो करेंसी को पहले ही बैन कर दिया था, फिर इस ऑर्डर को सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया गया और सुप्रीम कोर्ट ने ओवरटर्न कर दिया कि बोला कि इस तरीके से आप करेंसीज को कैसे बैन कर सकते हो। पर बिल आ गया तो अब देखने वाली बात यही है कि क्रिप्टो करेंसी को बैन किया जाता है और साथ में ये भी कर दिया इस बिल का प्रोविजन क्या है कि अगर कोई इस तरीके की क्रिप्टो करेंसीज रख लेता है जो कि प्राइवेट एंटिटी ने जनरेट कर रखी है, कोई सेंट्रल बैंक की नहीं है, उसको अगर कोई रखता है तो वो क्रिमिनल ऑफेंस कंसिडर किया जाएगा। देखो इस बिल को इंटर मिनिस्टीरियल कमेटी के पास में भी रखा गया, जिसमें कि चेयरमैन ऑफ चेयर चेयरमैनशिप किसकी रही, secretary department of economic affair, और उसके साथ में जो दूसरी मिनिस्ट्री के जो मेंबर्स हैं वो भी बैठे और बातचीत की गई। तो रिपोर्ट में ये कहा गया कि जो ऑल प्राइवेट क्रिप्टो करेंसीज है उनको तो रखा जाएगा बैन, केवल कोई स्टेट, स्टेट का मतलब कोई भी गवर्नमेंट अगर क्रिप्टो करेंसी इशू करती है तो बोला उनको हम अलाउ कर देंगे। तो इसी बात को लेकर के फाइनेंस मिनिस्टर ने अपनी तरफ से ये बात भी कही है कि जो इंटर मिनिस्टीरियल कमेटी है उन्होंने बहुत सोच समझ करके रिकमेंडेशन दी है और उसी के बेसिस पे हम ये लेजिस्लेशन लेकर के आ रहे हैं। दूसरी तरफ आप देखोगे मास्टर कार्ड, बी एन वाई मेलन, ये जो है सी एन बी सी, ये सब मिलकर के ज़्यादा से ज़्यादा इन्वेस्ट करने की बात कर रहे हैं। तो अब सवाल ये आ जाता है कि इंडिया में क्या, देखो इंडिया में तो जब तक ये लेजिस्लेशन बना रहेगा ना, या इंडिया का स्टैंड अभी तक ये कंटिन्यू है, तो हमारे यहाँ पर तो वैलिड नहीं है, ये चीज़ आप ध्यान रखना। बाकी तो फिर वही पर्सपेक्टिव रिपीट किए जा रहे हैं कि एक्सपर्ट्स का क्या कहना है क्या नहीं कहना, वो सारी चीज़ें ठीक है। एक बार आप देख सकते हो, मैं इसको स्क्रॉल अप कर रहा हूँ धीरे धीरे, आप पॉज करके पढ़ सकते हो। बाकी इसमें से और कुछ भी काम की चीज़ नहीं थी, इंडिया का जो कंसर्न था वो हमने देख लिया, ठीक है। तो इस तरीके से इस डिस्कशन में इतना ही है। Thank you very much.